नमस्कार दोस्तों, मैं हूं mukta dixit astrologer. आज हम देखेंगे आपका बुधवार का एक्सपायरी का मार्केट कैसा रह सकता है, ग्रह स्थिति के अनुसार क्या स्थितियां बनेंगी, इसके बारे में आप लोगों को जानकारी दूंगी। जैसा आप जानते ही हैं, हमारे कार्यालय से जन्म कुंडली, हस्तरेखा, रत्न वास्तु के साथ साथ share market के एस्ट्रोलॉजी का प्रेडिक्शन दिया जाता है, जिसमें आप gold, silver, Nifty, Nifty bank, crude oil का दैनिक, वीकली, मंथली प्रेडिक्शन प्राप्त कर सकते हैं। अब हम देखेंगे कि जो भी भविष्यवाणियाँ, जानकारियाँ दी जाती हैं सारी इंटरडे रहती हैं और जो लोग भी इंटरडे में काम कर, कर करते हैं वो इन प्रेडिक्शन का लाभ ले सकते हैं, क्योंकि इंटरडे की गणना निकालना कठिन होता है और यह हर किसी के बस की बात नहीं रहती है। इसमें मेहनत बहुत लगती है और तब जाकर के कुछ सही चीज़ें हमें पता लगती हैं, तब हम आपको कह सकते हैं कि आज क्या हो सकता है। तो यह बात ज़रूर हमें ध्यान में रखनी चाहिए कि जो भी हमारी गणनाएँ हैं सारी एस्ट्रोलॉजी के बेस पे रहती हैं। और इसके साथ जब भी आप मार्केट में काम करते हैं तो मार्केट का रुख ज़रूर देखें, अपने स्वविवेक का उपयोग ज़रूर करें, फिर आप ज्योतिष के टिप्सों को देख सकते हैं। और इसके साथ Disclaimer पढ़ना आपके लिए अति अनिवार्य है, जो कि हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। अब हम देखेंगे कि कैसे मैंने, जैसा कि आज मैंने गोल्ड के लिए कल आपको बतलाया था, प्रेडिक्शन में बतलाया था कि जो है कल हमें डाउन में स्थिति देखने को मिलेगी, और आज आपका गोल्ड का मार्केट भी पूरा डाउन रहा, सिल्वर का भी मार्केट डाउन गया, क्रूड ऑयल का भी मार्केट डाउन ही गया। तो इस प्रकार से जानकारियाँ दी जाती हैं और सटीक निकलती हैं। जैसा कि गोल्ड के लिए जो हाई का दिया गया था छप्पन हज़ार छः सौ चौरानवे, तो इसी के आसपास मार्केट रहा, लेकिन आज गोल्ड में कुछ हाई ज़्यादा नहीं बना। और इसके साथ गोल्ड का जो डाउन का लेवल दिया गया था छप्पन हज़ार छः दिया गया था। तो जी हाँ दोस्तों, छप्पन हज़ार चौंतीस तक आपका मार्केट गया था। सिल्वर की हम बात करते हैं तो पैंसठ हज़ार तीन सौ उनहत्तर तक तो दिया गया था, और यदि इससे ज़्यादा जा सकती है गोल्ड आज सिल्वर, तो सिल्वर जो है पैंसठ हज़ार तीन सौ उनहत्तर दिया गया था, और यदि अधिक मात्रा अधिक मंदी जा सकती है तो चौंसठ हज़ार अस्सी तक भी ये जा सकती है। ऐसे ग्रह योग की स्थिति निर्मित है। और इसके साथ जो है क्रूड के लिए भी दिया गया था। और जैसे कि निफ्टी निफ्टी बैंक के बारे में तो हम आप लोगों को बतलाते ही हैं कि जब हमारा मार्केट ओपन होता है उस समय सवा नौ बजे के बाद से जो है हम इसका ग्रह स्थिति के अनुसार लेवल निकालते हैं कि आपका मार्केट कितना अप कितना डाउन जा सकता है। तो यह भी जो है सटीक जानकारियाँ निकलती हैं। चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन अवश्य दबाइए। अब हम देखेंगे कि आज रात से शुक्र का भी गोचर हो रहा है, मीन राशि में गोचर कर रहे हैं शुक्रदेव, इनका क्या प्रभाव पड़ेगा कल मार्केट पर, यह भी हमें देखने को मिलेगा।
और इसके साथ सबसे पहले हम पंचांग देखेंगे तो 16 फरवरी 2023 गुरुवार का दिन रहेगा। मूल नक्षत्र का प्रभाव कल रात में दस बजकर बावन मिनट तक रहेगा। इसके बाद पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र आएगा। धनु राशि का प्रभाव कल पूरे दिन रहेगा। तो अब इनके प्रभाव से कल मार्केट में क्या स्थिति बनेगी, तो जी हाँ दोस्तों, देखते हैं कि क्या स्थितियाँ बन सकती हैं कल। तो सबसे पहले हम राशिफल देखेंगे, इसके बाद आपको निफ्टी और सिल्वर के लिए जो है कुछ जानकारी दूंगी। तो सबसे पहले जो है मेष राशि वालों के लिए कल जो है लाभ का योग बना हुआ है, आपको काम करके लाभ मिलेगा। वृषभ राशि वालों के लिए मिश्रित योग है, लाभ हानि का, लाभ मिलते ही मार्केट से बाहर हो जाएं। मिथुन राशि वालों के लिए लाभ का योग बना हुआ है। कर्क राशि वालों के लिए हानि का योग है। सिंह राशि वालों के लिए लाभ का योग है। कन्या राशि वालों के लिए मिश्रित योग है। तुला राशि वालों के लिए लाभ का योग है और वृश्चिक राशि वालों के लिए लाभ का योग है। धनु राशि वालों के लिए हानि उठानी पड़ सकती है, सोच विचार के काम करें या ना करें। इसके साथ मकर राशि वालों के लिए लाभ का योग, हानि का योग है पूर्णतः। और कुंभ राशि वालों के लिए पूर्णतः लाभ का योग बना हुआ है। मीन राशि वालों के लिए मिश्रित योग है। तो जब भी आपको प्रॉफिट हो जाए मार्केट से बाहर हो जाएं। मार्केट में काम करना, सोच विचार के काम करना, धैर्य से काम करना, यह बहुत ज़रूरी होता है। जल्दबाजी में कोई भी निर्णय, कोई भी कार्य आपको नुकसानी में डाल देता है। तो जब भी आप मार्केट में काम करें, कब एग्ज़िट, कब एंटर होना, कब एग्ज़िट होना है, यह आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए, तभी आप सफल होते हैं। गलत समय में यदि हम मार्केट में सौदा करते हैं तो हमें नुकसानी उठानी ही पड़ती है। और ज्योतिष जो शास्त्र है, इसके आधार पे एक जानकारी मिल जाती है कि हम आगे क्या स्थिति बन सकती है, हम क्या कर सकते हैं, एक अनुमान, एक ज्ञान हो जाता है, तो हम बहुत बड़े नुकसान से भी बच सकते हैं। बहुत से लोगों के फ़ोन और मैसेज रहते हैं कि जन्म पत्रिका, हाँ जी दोस्तों, जन्म पत्रिका देखी जाती है। उसके लिए आप लोगों को अपनी जन्म तारीख और समय मैसेज करना पड़ता है और जो पेमेंट रहती है देखने की वह आपको देनी पड़ती है। उसके बाद आप जो भी जानना पूछना चाहते हैं हम देख करके बतला देते हैं। तो उसके लिए सभी सारी रिपोर्टें भी चार्जेबल रहती हैं। अब हम देखेंगे कि गुरुवार के निफ्टी में पहले क्या हो सकता है। और मैंने कल आप लोगों को कहा था कि कुछ डाउन रहेगा, उसमें हमको मिनी अप देखने को मिलेगा। तो मार्केट में हमें अप देखने को मिला था और मार्केट जो है ओपन हुआ था सत्रह हज़ार आठ सौ छियानवे ओपन हुआ था, हाई गया था अठारह हज़ार चौंतीस और इसके साथ लो गया था सत्रह हज़ार आठ सौ तिरपन। तो इस प्रकार से आज आपका मार्केट गया था और हमारा हाई का लेवल जो हमने निकाला था आज सत्रह हज़ार नौ सौ अस्सी दिया गया था, लेकिन इससे बीस पॉइंट आगे आज आपका मार्केट जो है हाई पे गया और लो के लिए गया था सत्रह हज़ार आठ सौ सत्ताईस, तो मार्केट गया था सत्रह हज़ार आठ सौ चौवन। तो इस प्रकार से जो लेवल निकाले जाते हैं वह सटीक निकलते हैं, जानकारियाँ सटीक निकलती हैं।
अब देखेंगे कि कल क्या हो सकता है। तो यदि हम ग्रह स्थिति देख रहे हैं तो कल कुछ डाउन में हमें डाउन देखने को मिलेगा, लेकिन उसमें कुछ सुधार संभव हो सकता है। और इसके साथ जो कल रेंज रह सकती है, मार्केट जो काम कर सकता है, लगभग आप मान लीजिए कल भी पचास पचपन पॉइंट से लेकर के 130 पॉइंट पैंतीस पॉइंट के बीच में ही कार के योग समझ में आ रहे हैं। जानकारी अच्छी लगे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन अवश्य दबाइए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।